हरे कृष्णा दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल. कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ सुखी होंगे, सुरक्षित होंगे, अपना ध्यान रख रहे होंगे। दोस्तों, कभी-कभी ऐसा हो जाता है कि हम सारे काम अपने करने की कोशिश करते हैं और बहुत ही अच्छे तरीके से करते हैं, बड़ी मेहनत से करते हैं, बहुत अच्छे प्रयास के साथ करते हैं, लेकिन फिर भी कोई-कोई काम ऐसे हो जाते हैं जो बीच में अटक जाते हैं। तो जो काम अटक जाते हैं, बहुत ज़्यादा बाधाएँ आ जाती है किसी भी काम को लेकर के, वो किसी के साथ भी हो सकती है। जैसे स्टूडेंट्स भी हो गए, बहुत अच्छे से पढ़ाई कर रहे हैं, तैयारी कर रहे हैं और उसके बाद उनका जो रिज़ल्ट है वो इतना अच्छा नहीं आ पा रहा है। और यही होती है कि किस तरह की बाधाएँ आ रही हैं। बहुत से लोग अपने काम को लेकर के बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं और सोचते हैं काम बनेगा नहीं बनेगा, इसमें कोई भी बस किसी तरह से काम पूरा हो जाए तो समझ लें कि हमारा ये काम सफल हो गया है, पूरा हो जाना चाहिए। लेकिन क्या होता है, काम पूरा होने से पहले ही कुछ ऐसी मुश्किलें, कुछ ऐसी अड़चनें, कुछ ऐसी बाधाएं आ जाती हैं जिसकी वजह से काम पूरा नहीं हो पाता। तो आज मैं बताने वाली हूँ एक बहुत ही बढ़िया अचूक उपाय, जिसको आप अगर करेंगे तो आपकी जितनी भी अड़चनें हैं, बाधाएं हैं, रुकावटें हैं किसी भी काम को लेकर के, वो बहुत ही जल्दी दूर हो जाएंगी। तो दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि किसी भी तरह की कोई भी बाधा हो, रुकावटें हों, काम अटक रहे हों, तो वो कैसे दूर हो जाएं और काम हमारे कैसे पूरे हो जाएं। तो ये जो बाधाएं हैं वो कैसे दूर हो जाएं और काम हमारे कैसे जल्दी से पूरे हो जाएं। तो दोस्तों, इसके लिए करना क्या है, सबसे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया दोस्तों तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, ताकि हमारे जो छोटे-छोटे रेमेडीज़ हैं वो आप तक पहुंचते रहें। दोस्तों, आपको करना क्या है, आपको एवरी सैटरडे एक किलो आटा दान करना है। आपको इतना दान करना है, ज़रूरत से ज़्यादा मैं नहीं कह रही हूँ, ज़रूरत से कम भी नहीं कह रही हूँ। मतलब अगर आप हफ्ते में सैटरडे एक किलो अगर आप आटा, सोचिए कितने का आता है, ज़्यादा महंगा भी नहीं पड़ेगा आपको, ज़्यादा इतना ज़्यादा सस्ता भी नहीं पड़ेगा कि आपको लगे कि मैंने कुछ किया ही नहीं है। एक किलो आटा किसी ऐसे गरीब को दान करना है जो वास्तव में बहुत ज़्यादा नीडी हो, जिसके घर में बहुत परेशानियां रहती हों, या आप किसी ऐसी दान वाली जगह पे जा कर के दान दे सकते हैं। ये काम आपको सिर्फ सैटरडे को करना है दोस्तों। इतना करिएगा कि कम से कम कुछ रोटियां, कुछ उनका, उनके खाने का इंतज़ाम हो जाए, जो बहुत परेशान हैं, जो बहुत ज़्यादा नीडी लोग हैं, कम से कम उसमें कुछ रोटियां बन जाएं और लोगों का जो भी है वो पेट भर जाए। बाकी चीज़ें जो हैं आप अपनी श्रद्धा के अनुसार उसमें ऐड कर सकते हैं, आपको क्या करना है, लेकिन आटा ज़रूर दान करना है दोस्तों। तो अगर आप एवरी सैटरडे आप एक किलो आटा अगर सात शनिवार को आप करते हैं तो आप देखेंगे कि आपकी जितने भी काम में रुकावटें हैं, कितनी भी बड़ी से बड़ी मुश्किलें हैं, वो ऐसे ही गायब हो जाएंगी, आपको पता भी नहीं चलेगा दोस्तों। तो आपको एक किलो आटा एवरी सैटरडे को दान करना है, जिससे कि किसी का पेट भर जाए। और अगर आप अपनी श्रद्धा के अनुसार उसमें कुछ और ऐड करना चाहते हैं तो आप ऐड कर सकते हैं। रुकावटें हैं, काम अटक रहा है, बाधाएं हैं, ये सारी दूर होकर के आपके सारे काम सफल होंगे, अच्छे होंगे, पूरे हो जाएंगे। कुछ ही टाइम में आपको इसका रिजल्ट ज़रूर देखने को मिलेगा दोस्तों। वीडियो अगर पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thanks for watching.